हेलो मैं डियर स्टुडेंट तो आज हम हमारे कोडिनेशन कंपॉंड का लेक्टर नमर वह 11 को डील करने जा रहे हैं मजा आया होगा क्युक्कि में कॉंप्लेक्स के लाते लिदेल करेंगे सबसे पहले हमको दिया यहां पर कश्षण करवांगे बच्छोँआ लोगो the cfse the cfse for octahydral the cfse for octahydral cocl6 for minus is 18,000 centimeter inverse ठीक है यह मुझे को दिया गया है बहुत पढ़िया बात है बहुत आसान बात है then then the cfse cfse for tetrahydral cfse for tetrahydral tetrahydral के लिए आपको cfse निकालना है tetrahydral cocl4 cocl4 two minus ठीक है विल भी कि यह आपको निकालना है ठीक है काफी easy question है काफी simple question है i hope that you can see what we have given us to point out करते हैं हमको दिया है octahydral complex मतलब solution समझते हैं solution में हमको दिया है octahydral complex to octahydral complex का cfse cfse मतलब आपका delta note कितना दिया गया है बच्चों यहां पर 18,000 cm inverse और आपका इसी complex का similar complex से इसी complex का आपका tetrahydral का पूछा है किसका पूछा है आप लोगों का tetrahydral का पूछा है तो tetrahydral का क्या होगा बच्चों आप लोगों से पूछा है cfse cfse मतलब tetrahydral delta t का तो किसे निकालों के बच्चों आप लोगों को पता है वी नो देट वी नो देट मैंने लाश्ट टाइम आपको लेक्चर में भी निखवाए था वी नो देट सब्सक्राहिं नोट की फॉंदेशिक में पोड़र में इन दोनमें क्या हो सब्सक्राइब इत तो यहां पर कितना आजाएगा यहां पर कितना आजाएगा एट थाउजन सेंटिमीटर इन्वर्स इस तरीके से मैंने इस को डील किया ठीक है और इस तरीके का कोस्षण आप लोग समझ लो कि मोश्ट इंपोटेंट कोशन है और खासतर से यह कॉस्षण तो काफी जयाद है हर लोगों को आपको यह कोशन अंडेट परसेंट तो इस लिए आप इस कोश्छन को तो अछे से कर लिए ठीक है एक बार इस कोश्छन करना आपको आज आएगा चीले नेस कोष्चन कीह ओर बढ़ते बच्चो अब हम तो और मुव करते बच्चो हमारा он्कॉशन क्या हो उसको समझते हैं ठीके मैं और B हम्एन के एचंट अन्याख और किमें पर um कि है अब है अर्त मेंगेनेटीक मुमेंट a magnetic moment, moment of 1.73 bore magneton, 1.73 bore magneton will be, will be shown by, shown by, one of, one among the following, one among, the following, मतलब इन सम में से किस कोन आपका, आपका magnetic moment कितना शो कर रहा है, वो बता नहीं, ठीक है, तो सबसे पहला, एक आपका है, क्या होगा, CUNH3, CUNH3, 2 प्लस, B का आपका है, NICN4, NICN4, 2 माइनस, C का आपका है, TICL4, और D का आपका है, बच्चों, यहाँ पर, COCL6, ठीक है, आप देखो, बच्चों, magnetic moment निकालने का भी तरीका, हम लोग क्या समझेंगे, बच्चों, magnetic moment निकालने का भी तरीका, हम लोग समझेंगे, कौन सा, आप लोगों का, जहां पर CFT, maximum, हम किसका, यूज करेंगे, CFT का, CFT में भी अन्पार इलेक्टरन आप मिलते थे, ऐसा नहीं है कि आप लोग नहीं मिलते थे, CFT में भी अप लोग वांपार इलेक्टरन मिलते थे, तो हम CFT कोशिश करो आप लोग CFT से भी निकालो और VBT तो आपको आता है लेकिन CFT से भी निकालो तो सबसे पहले इस question को deal करने का मैं कैसे deal करूंगा मैं यहां सब का निकालने नहीं बैठूंगा मैं पहले निकालने बैठूंगा सबसे पहले तो नमबर ऑफ अनपर इलेक्ट्र oh अब मैगनेट्रों कितनी होगी तो आपका मेंडिक मॉमेंट की वैलियू आती है बच्चो यहां पर अनपर इलेक्ट्रों की 1.7 3 ठीक है जब n की वेल्यू होती है तो मैंगनेटिक मोमेंट आपको आता रोग पांट 9 ज़िए की वेल्यू इसको बोलतें मू भी नज साथें जब N की वेल्यू आपकी 4 उती तो नटी तो आपकी 4.9 बार मेंगनेटन जब की वेल्यू 5 तो आपकी magnetic moment की वेल्यू कितनी आती ज़्यों बछले इस बात को बहुत अच्छे से सब्सक्राइब इतनी वेल्यू दिए गई है तो इसका मतलब आपका एक पर कितना होगा और एक किस के लेख्टरोन और यहां पर किसके अंदर है उसको अब समझते हैं यहां पर इसको 6 कर लेते हैं है कि एसको कि पेले समझ कुंजो फिर इस कोश्चन में कोडिनेशन नंबर कितना हो गया कोडिनेशन नंबर आपका हो गया यहां पर निकाल सकते हैं आपका 6 मतलब कुन सा यहां पर सिन कोडिनेशन नंबर कितना है यहां पर सी एन कोडिनेशन नंबर कितना है कोडिनेशन नंबर कितने बच्चों कि यहां पर यहां पर और आप में तो पोस्िबुलीटी है कौशन को से फिट्रॉं समें लेंट कि इस का यहां और सीज़ो आप्द पर क्यों स्क्वाइब प्लेंट कुऌ सबने का स्क्वार इस बात को ध्यान से समझे इस तरीके से अब लोगों को बता दिया चलो यह बहुत भी क्ता को बता रहा हूं को बहुत अच्छ रहरा है तो अपनार रिख आप आप को अच्छ से समझ के लिए होता है बच्छो इस बात को एक तो तीन चार हट रहा हो विचा सब native आप लोगों कोंप्लेक्स में स्प्रीटिंग कैसे होगी बच्चो इस तरीके से आपके स्प्रीटिंग होगी बहुत बढ़ा कुशन है आप देखो सबसे पर इसका ओक्सिडेशन नंबर निकालो यहां पर आप लोग क्या निका सकते बच्चों सी यू प्लस टू में इसका जो से एलेक्रोनिक कॉन्फिग्रेशन होता है सी यू में तो आपका क्या होता है और गन 3D बोलो बच्चा ओर गन 3D 3D 10 4S1 ठीक है और गन 3D 10 4S1 यह exception होता है बच्चों ध्यान से देखो वहां जहां मैंने आप लोगों को लिखा रखा है आपको अच्छे समझ में आ जाएगा आप यहां पर क्या बच्चा बच्चों अब यहां पर नाइन वाला आपको भरना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो अब इसमें आप लोगो को पर यह पर यहां पर यहां पर एक कितनी आ गई वन तो यह आपका आंसर होगा यह आपका आंसर होगा ठीक है इस तरीके से हम लोग इस question पो deal करेंगे ठीक है चलो deal तो हो गया मुझे आंसर आगया answer आना is not sufficient thing answer आना is not sufficient thing हमको answer से बढ़के भी सोचना पड़ेगा तो इसका देख लेते भी बी का देख लेते ताकि आपको एक इसकर प्लेनर का भी example मिल जाए तो B में क्या है बच्चो इसकर प्लेनर complex है सबसे पहले इसका oxidation नमर निकालो NI का NI का क्या होगा बच्चो यहां पर plus 2 और plus 2 में क्या होगा organ 3D 8 4S 0 तो बनाओ 1, 2, 3, 4, 5 और यहां पर मैंने क्या कर दिया 2 कर दिया और यहां पर मैंने 3 कर दिया इस तरीके से बनाया था फिर इसको आगे तोड़ा था मैंने यहां पर DJ2, DX2, Y2 इसको प्लेनर में कैसे तोड़ा था उसको देखो कोपी को पल्टो कोपी के पेज़े इसको पल्टो आपको तुरंत पता पढ़ जाएगा कोपी के पेज़े इसको आप लोग टर्ण करो देखो अब इसके बाद कैसे टूटा था बच्चो सबसे ज़्यादा DX2, Y2 DX2, Y2 उसके बाद आपका कौन आता है बच्चो उसके बाद आपका आता था DXY DXY उसके बाद कौन आया था बच्चो आपका DJ2, उसके बाद कौन आया बच्चो आप लोगों का यहाँ पर, यहाँ पर दो आये थे कुन कुन से, D YZ, DJX यह था, इसको थोड़ा और नीचे बनाना पड़ेगा DJ2, ठीक है अब इसमें कितने इलेक्ट्रोन भंड नहीं यह तो था आपका किसका स्कॉर्ड प्रेनर का स्प्रिटिंग मैंने बताया था आई होप सो कि आपको समझ मगए इसका एक्जामपल लेना बागी था मैंने ले लिया आप देखो कितने कितने इलेक्ट्रोन है आठ एक, दो, तीन, चार, पांच छे, साथ, आठ देखो अगर स्ट्रॉंग फिल्ड लिगेंट होता है तो वह हमेशा स्कॉर्ड प्रेनर बनाने की ही कोशिश करेगा आप लोग इसका structure भी geometry में भी देख सकते हो आप लोग hybridization से geometry इसका structure बनाओगे तो अपड़ोगों का करेगा है तो आप लोग इसका hybridization से geometry बना के देखना है hybridization से geometry बना के देखना है hybridization से अगर आप लोग geometry बनाओगे आप का बंजाएगा और इसका hybridization आप ड्यायका कितना आप मतलब square planner ही होगा तो इसका प्राइड का है इस讲 प्रेटिंग किया अब कितने इक लिप्षों यह इन थर्फ है लिपते सबसे पेले अब सिए नाitudine यह तो पहले पेरिंग नेगए टीन चारफ च्छे साथ और यह आस एक दो थीन चारफ से ठीक है च्छे साथ और आँठ तो यहां और नंबर फान पे शुन कितना हो गए बच्चो तो यह आपका क्या परा मेंगनेटिक हो गए या फिर डाय मेंजिटिक हो गए तो आप टी बीटि से भी आपने निकाला होगा तो यह से ही निकले गा बच्चो मैंने आपको दो तरीके इसलिह बताएं कि आप लोग कहीं कंफ्यूज ना हो तो यहां से भी निकल सकता है यहां पर एंकी वेल्यू जीरो है तो इसका मेंग्नेटिक मुवमेंट कितना होगा बच्चो म्यू की वेल्यू जीरो होगी और इसके म्यू की वेल्यू 1.73 तो 1.73 वाला एक आंसर मिल गया अब इन दोनों का आप लोगों का निकालना है खुछ से एक बार रहाए मालना है इस दोनों का यह आपका वीक फिल्ल लिगेंट है यह भी आपका वीक फिल्ड है अब ध्यान लगनिए स्ट्रॉंग क्या बनेगा रही ऑप सुक्त प्रेंट हमेशा बने बनेंगा आपको यह चीज़ आप अच और अगर tetrahydral हुआ तो इसका मतलब वह वीक फिल्ड होगा तो यह चीज़ आप लोग easily कर सकते हो ठीक है यह चीज़ आप लोग easily कर सकते हो यहां पर analysis करना जितना ज्यादा आप लोग समझोगे question को उतना ज्यादा समझ में आएगा ठीक है तो आप इस क्यों नोट के लिक सकते हो चुप स्वे इन क्यों प्रेसल रॉफ है ऑन्स में होगा तो complex will be square planar complex will be square planar but in presence of weak field ligand complex will be complex will be tetrahedral I hope so कि अब आपको clear हो गया होगा किस तरीके से मैंने इस question को deal किया यह आप लोग note डाल के लिख लेना यह special note है मेरी तरफ से मेरा note वो लिख लो ठीक है अब next magnetic moment का भी question हम किससे कर सकते है cft से magnetic moment का भी question हम किससे कर सकते है cft से अब हम चलते बच्चों एक दूसरे question पर उसको समझते हैं एक एक करके समझते हैं ध्यान से एक और question करते हैं हम लोग हम लोग एक एक कॉश्चन को मैं यह बता रहा हूं अगर आपने copy के question कर लिए practice that is more than sufficient copy के question कर लिए मतलब वह बहुत ज्यादा sufficient है क्योंकि मैंने copy में इस जिस लेवल के question करा रहा है जिस लेवल के आपको book क्या किसी other reference book में भी नहीं मिलेंगे ठीक है मैंने बहुत highly level question को करा रखा है so that's why you have to solve these question notebook question very very much amount मतलब आप लोगों को ज्यादा amount में notebook के question करने notebook को कम से कम exam से पहले पांच बार पांच बार उसके सारे question पांच बार लगाओ मैं आपको guarantee जाए सकता हूं कि notebook के question अगर आपने पांच बार लगा लिए 100% आप लोगों के 100 में से 100 को ही नहीं रोक सकता से कोर्डिनेशन कंपाउंड के टेस्ट में आप देम शूर ठीक है अब देख लेए अगला question अगला question अ आप देंग्रेजीग इंक्रेजिंग ओडर ओडर ओफ वेलेंद मिलते ही आप लोगों कहां भूब करना है वाली बात मैंने कहीं करी थी बच्छो वाली बात मैंने कलर कलर ओफ कॉंपलेक्स कंपॉंड में कि थी थी ठीक है तो देख लेके वेवलेंद और absorption absorption for the complex iron ठीके ये आपका first क्या है बच्चो यहाँ पर CR CR NH3 6 3 plus second आपका क्या है बच्चो यहाँ पर CR 3 minus 3 आपका क्या है बच्चो यहाँ पर CR H2O6 3 plus और fourth आपका क्या होगा बच्चो यहाँ पर CR CN 6 3 minus यह हुआ चलो अब इस question को किसे करेंगे सर बहुत ज़्यादा confusion नहीं इस question को deal करने में तो इस question को deal करने के लिए हम लोग एक technique का use करेंगे एक एक ट्रिक नहीं बुनेंगे उसको एक logical concepts logical concepts का करेंगे use तो समझ ना मैंने कल आपको बताया था क्या होता एक कलर कॉंप्लेस कैसे कलर शो करेंगा देखो यह उक्ता है यह इस एक्जामपल में बता रहा हूं इस question के लिए approach यह यह नोट डालके भी लिख लेना इस टाइब के लिए approach ही है बहुत प्यारा approach है बहुत easy समझ में आएगा अब देखो यह एक अकेला जो इलेक्ट्रों ने इस सबसे पहले क्या करेगा अब्सर्व करेगा यह क्या करेगा कोई wavelength को अब्सर्व करेगा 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 अब बास समझना यह जो वेल्यू है यह जो वेल्यू है ध्यूंट देखोलन चैनी डिजम समझ में है आएगी में अच्ट्रेंट आप flats यह कि लिगंटी पहले क्या करता है ल वाली मेल यह बहुत जादा है तो यहां तक जाने के लिए मुझे एनर्जी नहीं मिल पाती उतनी तो वो पहले पैरिंग इसी लिए कराता है समझना बात को एक और बार कि सबसे पहले पैरिंग कराता है उसका रीजन जानो स्ट्राउं फिल्ट लिएंट की वजज़िसे ऐसी बढ़ते है बढ़ता है अब यहां तक जाने के लिए ज़्यादा अनलगेगी लेकिन कराने में एनर्जी कम लगेगी तो पहले वही काम करेंगा जिसमें अनर्जी कम लगे लगेगी तो एनर्जी पैरिंग कराने में कम लगेगी एस पर बूब करने में बास समझ में आया बास समझ में आया इसको आप नोट डालके मेरे लेंग्वेज को अपने लेंग्वेज में भी लिख लो बहुत ही ज्यादा इंपोटेंट है इसी लिए कराता है क्योंकि पैरिंग एनर्जी कम होती है और कोई भी कोई भी लेसे अनर्जी वाला काम पहले करेगा उसके बाद हाई अनर्जी वाला तो इस ट्रेंट ऑब लिगेंट की वज़े से डेल्टा नोट बढ़ता है तो इसका मतलब यहां पर चार इलेक्ट्रोन की सिस्टम वाला एक्जांपल बता देता हुँ ताकि आपको समझो है वन टू थ्री फॉर वन टू थ्री देखो इस्ट्रेंथ ओफ लिगेंट बड़ा तो डेल्टा नोट बड़ा अब उपर जाने में एनेर्जी ज्यादा लगेगी इस गणता जैना सबुएंगे तो वो उपर ना जाके उपर ना जाके वह नीचे चला जाएता है इसलिए हम क्या करते बच्चों यहाँ पर यहाँ पर जितना जादा इसका गशना प्वा इतना जपका कि उतना ज्यादा आपका कि क्या होगा इस ट्रॉंग फिल्ड होगा और इसको उपड़ जाने के लिए यह उतनी ही एन एनर्जी की रिक्वार्मेंट होगी मतलब समात को समझना ध्यान से कि चलो ठीक है यह एलेक्ट्रोन है अब यह कितना है बहुत ज्यादा है तो इसको ज्य ज्यादा एनर्जी की रिक्वार्मेंट पड़ेगी तो ज्यादा एनर्जी की रिक्वार्मेंट पड़ेगी तो ज्यादा एनर्जी की रिक्वार्मेंट पड़ेगी तो यहां पर जो एब्सोर्ब करेगा वो कौनसी एनर्जी को एब्सोर्ब करेगा हाई एनर्जी को हाई परेगा इसका मतलब उसका wavelength क्या होगा कम होगा बात समझ में आया तो समझते आप विब ग्योर विब ग्योर जी में लिखा और को एक साथ वाई को एक साथ जी को फिर इसको फिर इसको आप देखो यहां पर strength of ligand का order मैंने कल आपको बताया था strength of ligand का order ठीक है एक बड़ सचिन क्लास से फरार ठीक है और oxalator को पानी से प्यार oxalator को पानी से प्यार उड़ता हुआ अमोनिया उड़ता हुआ अमोनिया नौर्थ नौर्थ कैनेडा एंड कोलंबो में मिला यह मेरा था इस के साथ से देख ले थे तो सबसे सबसे ज़्यादा वीक कौन सा है strength of ligand देख लगए है strength of ligand सबसे ज़्यादा वीक किसका है कि इसके बाद किसका आएगा उसके बाद आपका है एच्टू एच्टू के बाद आपका एनस थ्री इस पेक्ट्रो केमिकल सिरीज उसके बाद आपका सी एट अब आप बातों को घ्यान से समझो मैं जो बोलना चाहरा हूं strength of ligand सी एन का जाता है मतलब सी एन का यह बहुत ज दिख लेते हैं Director किसमे सबसे कम होगा Great Length आप आपर डीटा ड्यक्टे मतलब सी एफसी किसी किसकी वज़यars से सबसे ज्यादा होगी जिसकी strength of ligand ぞादा होगी तो सी एफसी आपके किसकी होगी इतनीそうそう energy25 के बाद के बाद को discussing अए यह किसका ऑड़र है और ने बच्छो सिय का सिय कि मतलब औरजयाद पर्षिच्ट, ज़्यादा तो सबसे सबसे कम से कवे ज़्यान सबसे कंव फिर छोगा फिर उसके बास सेर्ड होगा फिर उसके बास सेकेंड होगा ठीक है मतलब इस बात को समझो कि जिसकी जिसका यह जादा ए उसको एनर्जी जादा लगेगी इसका मतल्ब उसको wavelength आपका कम होना पड़ेगा तो क्वारा यहां पर आंसर क क्या ovember आएगा सेकेंड थर्ड सेकिंड थर्ड總 सेकिंड मैं ब BROWN की जाद होगी सब्से जड़ा आप Giving Time की ओगी सिसे की सेकिंड में सेकिंड के बाद थरद के बाद फिर्ट फिर्स्ट के बाद फोर्ड ठीक है हाँ ठीक है यह चीज़ आप लोगों समझ में आ गई तर यह वाला देड़िया में आपका सबसे ज़्यादा होगा सेकिंड वाले में आपका वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगा मतलब वह लेस एनरजी वाला एब्सॉर्ब करेंगा ठीक है तो यह इस तरीके से हम इस सब्सक्राइब काफी अच्छा और काफी इसमार्ट सा कॉश्ण है ठीक है काफी ज्यादा समार्ट सा कॉश्ण है आप लोग को कहीं न कहीं प्रॉब्लम हैगी यह एडवांस में आया वह कॉश्ण है और आप लोग खुद देखके शौक देना हो जाओगे इस कॉश्ण को यहां पर कॉश्चन दिख लेके हैं दो ऑक्ता हाइडरल सोच्छ साइडरल कम्पलेक्स ऐख लेग इससे और of a metal iron M plus 3 octahedral बोल दिया है बात बहुत बढ़िया with 4 monodented with 4 monodented with 4 monodented with 4 monodented with 6 iron octahedral तो 6 monodented ligand with 6 monodented ligand कौन कौन से L1, L2, L3 L4 तरहें यहाँ पर 4 आपका इसके लिए बच्चो with 4 monodented ligand absorb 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 wavelength मतलब lambda in the region in the region of of red green yellow and blue respectively respectively the increasing order of the increasing order of the increasing order of strength of ligand काफी बढ़िया कोशन है, काफी अच्छा कोशन है इस कोशन को कैसे डिल करेंगे, समझने वाले बाते काफी इजी कोशन है, आप लोगों को हो जाना चाहिए था, समझो, वीडियो को पोस करो, एक बार आप लोग ट्राय करो, देन आफ्टर आंसर देखो आप, कौन सा elegant सबसे जादा इस्टों होगा, आप देखो यहां पर, म स्ट्रेंट ओफ लिगेंट, यह दिया लखो, स्ट्रेंट ओफ लिगेंट, ठीक है, स्ट्रेंट ओफ लिगेंट बढ़ेगा, यहां पर देखो, स्ट्रेंट ओफ लिगेंट बढ़ेगा, इसका मतलब एनर्जी बढ़ेगी, और एनर्जी बढ़ेगी तो लेमड़ा क्या अपकि आपकी क्या बढ़ती है वाले कि बढ़ होगी और यहां से यहां जाएंगे तो आपकी एनर्जी वेल्य में बढ़ेगी तो आप देखो अब प्लू लिगेंट वाले का एनेर्जी ग्या है बच्यों हो है फो ठीक है अब यहां पर आपको दिखा रहा है यहां पर घ्रीन ग्रीड अपकों दिखा रहा और रेड Колर आपकों दिखा रहा है दिखा रहा है तो देखो रेड कलर यह है आप देखो ही ह्जाथ of lift अब देखो अगर अगर और कि बढ़ेगी तो graduate dost बढ़एगा तो energy कि कि ज़्यादा है energy कि कि ज़्यादा है रेड की ग्रीन की या यल्व की या ब्रू की देखो-इसमें जहां से यह हैं जारे तो सबसे ज़्यादा एनेर्जी ऑगे आपकी किस की बुठों की रेड के बाद कौन आ रहा है बुठों घ्रेश happiest ये कि अश्ट्रारीय मतलब गया था और यही में अगर आप लोगों से एडवांस में इस ते आपको कॉशन पूछता है एडवांस में तो concept है ना simple है आप लोगो अगर logic नहीं लगाओगे तो कैसी चलेगा अब इसमें actually एक और extra concept यह पूछ सकता है कि red color आपका कौन सा light emit करेगा यह तो absorb किया था यह तो absorb किया था मेंने बुला अपना complimentary color करता है red का complimentary color कौन सा होगा बच्चो आपका red का complimentary color आपका कौन सा होगा color wheel बना देते color wheel से आपको जदी आँख श्रमझ में आएगा यह मैंने color wheel बना दिया देखो वीब ग्योर ठीक है रेड़ वाला है तो वह कौन सा कौन सा वाला इमिट करेगा आपका ब्लू वाला यह इमिशन यह इमिशन वाला आपका कौन सा है एमिट के बाद आपका क्या हो घगाएगा एमिट के बाद आपका कौन सा है दिखाएगा कौन से दिखाएगा इंडिगो इंडिगो कलर एल-3 इमीशन अगर आपको इमीशन दे तो पहले एब्जोर्ब पर आओ उसके बाद स्ट्रेंट और निकालो समझो यहां पर एब्जोर्ब था इसलिए मिने डिरेक्टली निकाल लिया लेकिन अगर इमीशन स्पे कि यहां यह वालो के वाद आपका क्या जाएगा यहां पर कर दिखेगा वाइलेट ठीक है यह वाद ध्यान उक्हों और इसके बाद नीचे निख रहा हूं इसके बाद ब्लू कुन सा कलर शो करेगा ब्लू आपका कुन सा ये है तो ब्लू आपका शो करेगा औरेंज रेड औरेंज रेड औरेंज रेड औरेंज रेड बोलो या रेड मिले या फिर औरेंज मिले दोनों एकी साथ होते हैं दोनों एकी साथ होते हैं तो यह एल फॉर दिखाएगा य अगर मुझे यहां पर बोला जाता ओक्टाइडल कॉंप्लेक्स ओफ मेडल आयन प्लस थ्री विद फॉर मोनोडेंटल लिगेंट L1 L2 L3 L4 एमिट लेम्डा इमिट इमिट मतलब दिखा रहा है इमिट लेमडा इन-दर रीजन ऑफ तो रेड्र इलो ब्लू तो रेडग्र्फ ले जो पीम्डन इनकलता मतलब जश्ट अपोडिट वाला स्बैक्टर्म वाला निकलता यह निकाल लेता और यह निकालने के बाद एब्सोर्ब का अजन लगाता एब्सोर्ब वाले में हिए फोलो करता है यह इस बाते तो पहले निकाल लो अगर दिया तो अज़ी को पूछा गया तो बहुत अच्छे बाते अज वह वैं बनागएस अप लिग थे काफी easy question था काफी simple था यह advance में पूछा गया question था और advance में पूछे गए question से यह वाला note डाल के लिख लेना आप हमेशा पहले क्या निकालोगे absorb निकालोगे यह note डालके आपको अब ऐसे भी पूछ सकता था यह यह पूछता तो super advance यह पूछता तो advance यह आपका advance लेवल यह आपका advance प्लस ठीक है काफी easy है नहीं तो आपके multiple choice में पूछ लेता कि rate, color, image, spectrum, L1 यह यह तो multiple choice में भी आ सकता है बहुत ही easy question है चलो यहां तक आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा अब हम देख लेते stability of complex तो stability of complex हम कैसे निकालेंगे बहुत ही बड़े बड़े कोशन हमने deal कर लिया अभी आप देखो पुराने concept को लेते गया stability of complex complex की stability complex की stability दो factor पर एक्चुली dependent है ठीक है complex की stability stability of complex और भी और भी बहुत सारे factor है बच्चो लेकिन जनरली हमें स्लेवस में यह ही पढ़ना है stability of complex ठीक है stability of complex complex की stability बहुत सारे factor पर मेजर करती है आपके सबसे पहला पहला आप लोगों को ध्यान रखना है cfac और second आपको ध्यान रखना है नेचर ओफ लिगेंट नेचर ओफ लिगेंट यह दोनों चीज़ा आप लोगों को ध्यान रखना है अब मैं बात कर लेता हूं cfac अब बात समझना cfac पहला पोछ दालनो cfac डीपेंडेंसी ओं Gigas a डीपेंडेंसी ओन प्यच्पेंडेंसी के को आप्छी सबसे पहले बात कि इस्ट्रेंद Management सबसे पहले बाद आती है strength of ligand जो कि हम से देख सकते हैं जो कि हम कहां से स्प्रेक्ट्रोग केमिकल सीरी से हैं आई हो जो कि आपको ध्यान हो जाए हो गया होगा उसके बाद इस ट्रेंट ऑफ लिगेंट देखने के बाद हम oxidation नंबर ओफ मेटल याइटम मेटल आयन उसके बाद क्या देखेंगे आप लोगों को देखना है CFAC किसके ज्यादा होती है जनरल ही आप लोगों का cfac ज्यादा होता है सक्वायर प्लेइनर उसके बाद ऊक्टाइडल उसके बाद सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा बच्चो आइडेंटिफाइड कॉंप्लेक्स आइडेंटिफाइड कॉंप्लेक्स अगर कुई कॉंप्लेक्स आपका स्कॉर प्लेनर आजाए अगर कुई आप देखो यहां पर यह वाली चीज आ गई आप देखो यहां पर स्ट्रेंथ ओफ लिगेंट कैसे बढ़ता है जब हम डी ब्लोक ऐलिमेंट में कहां जाए बैटा डाउन टुद ग्रुप जाए डाउन टुद ग्रुप जाए तो क्या बढ़ता है बच्चु आप लोगों का स्ट्रेंथ ओफ लिगेंट बढ़ता है स्ट्रेंथ ओफ लिगेंट आप लोगों का डाउन टुद ग्रुप जाएंगे डीव लोक ऐलिमेंट में तब भी आपका बढ़ेगा आई होप सकी आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमको सी एफसी से रिलेटेड देखना है ठीके और अगर हमको सी एफसी वेल्यू दे दी जाए तो फिर तो बहुत बढ़िया बात है फिर तो बहुत अच्छी बात है ठीके तो यहां तक आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा ठीके तो यह पहला आप लोगों को ध्यान रखना है चलो पहले से रिलेटे हम आप כौशन कर लेते हैं एक्जाम्पल ऐग्जाम्पल देख लेक है कि अरेंज इन दर इस्टेबिए टी ऑडर ओड ओफ कंपलेक्स अधरेने इसक्त हैं आपको कोशन करवा जायता हूं फिर मैं आप लोग बहुत सारे कोशन करवा हूंगा ठीक है सबसे पहले कोशन देख लेते हैं हम लोग यहां पर पहला कोशन है बच्चों हमारा के फॉर यहां पर के फॉर एफी सी एन सिक्स और यहां पर के फॉर यहां पर के फॉर एफी सी एन सिक्स यह पर्ष्ट यह आपका सेकेंड ठीक है देन आफ्टर यहां पर आपका हो गया एक्जाम्पल सी यो सी एन सी एक्स सी एल थ्री यहां पर सी यो एफ सिक्स सी एल थ्री यह फर्स्ट यह आपका सेकेंड ठीक है इसके बाद इसके बाद आपका हो गया है जेडें एच्टू ओ सी एल थ्री यह फर्स्ट और यहां पर सी डी एच्टू ओ सिक्स यह आपका सी एल थ्री ठीक है यह हो गया दिन आफ्टर आपका यहां पर देख लेते हैं फॉर्थ कॉश्च्छन एन आई सी एन फोर टू माइनस एन आई सी एन सी एन सीक्स दू माइनस फिर आपका आगया एन आई सी एल फोर एन आई सी एल फोर टू माइनस ठीक है यह फर्स्ट यह सेकिंड और यह थर्ड ठीक है देन आफ्टर आप लोगों का लेता हूं मैं यहां पर एक और कॉश्चन सी आर एच्टू ओ सी एल टू यहां पर लिया मैंने सी एर एच्टू ओ सीằ услg3 यह हो गया हो गया फर्स्ट और यह हो गया आपका तो सेकिंड ठेक है यह फूंकर एक और कॉश्चन ले लोगे पते हैं सी आर F6 त्री माइनस सी आर 3-1 यह हो गया फर्स्ट और यह हो गया आपका सेकेंड यह थोड़ा बहुत कोशन है जो आपको करने हैं देखो आप इस कोशन को कैसे डील करते हैं पहला कोशन अब कैसे करेंगे बच्चों इस कोशन को मैंने आप लोगों को तीन-चार चीज़ें बताई लिए अधर यहां पर नहींट है और तो यह भी तो यहां पर आएगा तो यहां पर आएगा ओट यहां पर यह भी तूटेगा तो 3-डिओं यहां पर एफी आपका प्लस फीड पर एफ यहां पर एफीड बटार प्लस 2 में और यहां पर डिओं पर त्री में तो आप लोगों को पता है सी सी एसी डालेकल इस ट्रमिक डूब glitter नम्बर्व ऑन ऌसी इस सेंटरल मेटल आया और जितना ज्यादा सी एफ एसी बढ़ेगा उतना ज्यादा इस्टेबिटी बढ़ेगा इस्टेबिटी बढ़ेगा सो यहां पर सी यो सी यो से में सी एन ठीक है तो आप जानते हो इस ट्रेंट ऑफ रिगेंट लीगेंट का किस ब्रूप यादा है आप लोग जानते हो सी एन का ज्यादा है और इस्टेबिटिए और इस्टेव्लिटी水 बेटी पर आप देखो जिसका strength of the green जादा होगा उसका CFAC जादा होगा उतना जादा इस ते बलोगा तो first आपका परस्ट आपका जादा होगा इस compared to second order समझ में आ गया यह आपका B question भी question ठीक है यह आपका B question ठीक है समझ में आया आप देखो यहाँ पर क्या है क्या है सी में सी में देख लेते बच्चों सी में आपका point of difference identify करो h2o h2o similar ligand है चाहिए यहाँ पर charge भी निकाल लो यहाँ पर charge क्या है प्लस टू यहाँ पर भी charge प्लस टू तो सीडी पर भी प्लस टू आएगा जेड़ेन पर प्लस टू लेकिन आप जानते हो डाउन टू जाते तो जड़ेन जड़ेन उपर आता है फिर उसके पाद सीडी आता है तो आप जानते हो बच्चों तो इसके इसाब से आंसर क्या आएगा ने है यहां लिख रहा हूं इसका अंसर ठीक है देखने न यहां लिगेंट अटाके बताओ क्या आएगा आप लोगों का डाउन टू ग्रूप जाएंगे तो ज्यादा होगा तो सेकेंड ज्यादा हो जाएगा एस कंपेर टू फर्स्ट आई होप तो कि आपको समझ में आ गया होगा अब इस कोशन को कैसे डील करोगे बच्चो अब कोटीनेशन नमर समना मैं। यहां पर कितना है चार नंबर कॉडिनेशन नमर क कितना है चार आप चार वाले में तो ही आपका ओढ़ाइक सब्सक्राइग सब्सक्राइब सब्सक्राइऑ सब्सक्राइब और एफ आपका होमवक है तो यह आपको होमवक करके मुझे बताना है ठीक है यह थोड़ा सब ध्यान को आपको चलो तो यह तो हो गया सर आपका सी एफ एजी से रिलेटेड कोशन अगर मैं बात करूं कि यहां पर नेचर ओफ लिगेंट सर क्या एफिक्ट डालता है तो देख लेते हैं नेचर ओफ लिगेंट बात समय लेते हैं नेचर ओफ लिगेंट में एक्ची ध्यान लखना एक्ची हमेशा ध्यान लखना कारवल नेचर ओफ लिगेंट लिगेंट आपके दो टाइप के नेचर क्यों होते हैं एक होता है चिलेटिंग लिगेंट एक होता है मुनो और सबसे पराइब का मतलब क्या होता है रिंग फोरमेशन ठीके क्या होता है रिंग फोर्मेशन ठीक है सबसे पहले information होता है और अगर यहां पर नम्मर ओफ रिंग जितना ज़्यादा अपका इस्टेबल होगा और है और मेंबर कि मेंबर इन रिंग कि मतलब जतना ज्यादा रिंग में मेंबर होगा उतना ज्यादा आपका इस्टेबल होगा तो यह आपका एक तरीका है ट्रेंड है समझना नेचर आफ लिगेंट में इसलेशन वाले सबसे ज्यादा उसके बाद नमबर ओफ रिंग वाले अगर दोनों के दोनों इसलेशन आ गए अगर बोथ आपके इसलेशन आ गए तो क्या देखोगी नमबर ओफ तो को दिखा न रखने है चलो एक एक करके कॉशन देख लेते हैं बच्चों हम लोग इससे पूर्द अब देखो यहां पर कॉशन इससे रिलेटेड कॉशन वे बता देता हूँ देख लेते हैं है ठीक है कॉशन अरेंज इन डेंक्रीजिंग और ऑफ अरेंज इन्डेंग इंक्रेजिंग ऑडर ओफ अरेजिंग पर इस्टेपलीटी कि on the सबसे पहले हैं सबसे पहले हमारा यहां पर सी आर है एक टू ओ सीक्स थ्री प्लस कि सी आर सी टू ओ फॉर थ्री थ्री माइनस और यहां पर क्या होगा सी आर आर सी एल सीक्स वैसे आप स्पेक्ट्रो केमिकल से इस ट्रेंद ओफ लिगेंड के बैसे पर निकाल सकते हो ठीक है लेकिन आप देखो यहां पर यह ओगया आपका कौन सा फ़र्स्ट यह ओगया आपका सेकेंड यह ओगया थर्ड अब इस कोश्चन ओओ कैसे सोल करेंगे बच्चो समझते एज वी नो देट एज वी नो देट इन सेकेंड कांप्लेक्स असेकेंड कांप्लेक्स ने सेकेंड कां फिलेज गभाई सेकेंड केंट aan पर रिंग्र मतलब यहां पर क्या होगा चिलेशन ये क्या होगा चिलेटिंग लेटिंग निगेंट है К्वज़ आप चिलेटिंग लेटिंग होने की cultural रिंग फार्म करेगा तो मैं ने बोला कि जिसका चिलेशन होगा की इन यहां पड़े देता हो उसके बाद क्या होगा सेकिंड और थर्ड में तो सेकिंड एंट थर्ड में मैं क्या देख रहा हूं बच्चो इस ट्रेंट ओफ लिगेंट किसका जादा होगा सील या एच्टू होगा आई होप सुकि आपको पता होगा स्पेक्ट्रो केमिकल स्र इसेप्ट को डिल किया है और भी हम कोशन से देख लिए बच्चो इससे एलेटेड आप लोग इसको नोट डॉँकरो अप लोग इसको द्यान दखो एक और कोशन देख लेते बच्चो कोशन में कभी कमी नहीं करना है हमेशा ध्यान लखना एक एक में टम्स आपको लिखा के बाद रिमेनिंग और मतलब इसको देखेंगे ऐसा थोड़ा ध्यान को यह तरीका है मेरा तरीका है ठीक है तो इस तरीके से कर लेना ठीक है कहीं और भी देखने को मिले तो समझ जाना वो मेरा ही तरीका है अब जो कहीं और भी अगर आपको देखने को मिल जाए समझ जाना वो मेरा ही तरीका है ठीक है और कोई तरीका कि किसी का नहीं ही है मैंने कहीं एक्जांपल की उससे रिलेटेड ही है अब देखो अगला अब क्या करेंगे बच्चों यहां पर एफिफ एफ सिक्स त्री माइनस इसको डारिक्तलिव भी अरेंज़ कर सकती है आप लोगो पता होगा स्पेक्ट्रों केमिकल स्रीज से लेकिन इसको आप लोगों को बता देता हूं यहां पर चिलेशन होने की वज़े से देखो थर्ड पॉर्थ मैंने वह जो और्ड बताया वह चिलेशन का बिक कंप्लीट है त्हक्तर अपको कह थे मैं पर समझ लेना सब से हैं सबसे पहले पार न तो सबसे पहले इंध कर बंड ओन driven यह सिए ना पर क्या बच्यों कारबं डोनरФ था है। सिऊ नपका क्या होता है एक फीगे उपर प्लस थीैंगे यहां पर भी एक इतूब और सुरे यहां पर भी एक क्योंपर प्लस्टितरि स्यार आपका के ऊलूरह के लिगन वाद्व है। भाध आपका तेकिक एक जुए चैनल के इस ये जह रहें और यायो झचा। और फोर्थ में कैसे कंपेर करेंगे आप लोग जानते हो यहां पर एच्टू का स्ट्रेंथ ज्यादा होता है फ्लॉरीन से तो क्या जाएगा बच्चो फर्स्ट के बाद आपका क्या जाएगा फोर्थ तो यह सब मैंने निखवा रखा था यह एक्चुली स्पेक्ट्रो केमि कि इतने कोश्चन मेंरे कशायर करा रखें आप लोग समझ मझा कर लो बहुत जअदा बच्चो बहुत ज़्यादा एक्सीस है C के टोती आँपशन थे करा कशनद पर आप लोग कर था को कॉच्छन थोड़ा एडवांस लेवल का बच्चो तो आप लोगों को समझना है कि ओए Tra пор इस कि 3 Jai 3- 10 और यहांपर क्या है ऐसकेृश एड़ियोटी एयगे ती यह कि माइनस ये आपका है यहांपर एड़ियोटी आपका 4 वाला है यहाँ पर ADT आपका कौन सा वाला है बच्चो 4 माइनस वाला है ADT यह complex लिख वाया था मैंने वही है अब काफी अच्छा कोश्चन है काफी simple कोश्चन है देख लेके बच्चो अब आपको थोड़ा सा टिपिकल लगेगा कि केसे करें दोनों चिलेटिंग है यहाँ पर यह फर्स्ट है यह सेकेंड है तो क्या बोलेंगे फर्स्ट एंड सेकेंड बोथ complex are having both complexes both complexes are having are having चिलेटिंग लिगेट दोनों के दोनों आपके चिलेटिंग लिगेंट रखते हैं सो हूं सो वी केंग कंपेर है वी केंग कंपेर इट पाइध भाई दा बाई नम्मर और ओफ रिं ओवर वैंबर दे 2 इन दोनों से compare कर सकता है इसको आप देखो यहाँ पर दोनों की दोनों में आपके क्या है बच्छो कॉम्प्लेक्स है जिसमें चिलेटिंग लेएंट है आप दोनों को कैसे compare करेंगे देखो अगर मैं अब डिऑ बनाना चाहोंगा तो यहाँ पराइफियो प्लस थ्री वाला है और यहां पर कोडिनेश्ण नमबर कितना है भच्छो 6 होता है जहांपर भी कोडिनेशन नमर 6 होता है क्योंकि यह आपको अलेगेंट होता है hexadented, मतलब 6 देता है यह आपका hexadented होता है coordination नमर किसे निकाला है एक ligand है, hexadented है तो यह 6, अब 6 है तो octahiddle ही बनेगा, अब octahiddle मैंने बना दिया देखो अब देख लेते हैं, यहाँ से एक OX जुड़ा होगा, यहाँ से एक OX जुड़ा होगा, यहाँ से एक OX जुड़ा होगा, तो यहाँ पर number of ring कितनी बन गई बच्चो देखो, यहाँ पर number of ring कितनी आ गई number of ring कितनी आ गई बच्चो यहाँ पर 3 आ गई अब आपको EDTA में थोड़ा सा तकलिफ होने वाला है अब बगल में मैं EDTA का structure बनाता हूँ, तब आपको समझ में आ जाएगा EDTA का structure क्या होता है CH2 CH2 N N, यहाँ पर CH2 COO- यहाँ पर CH2 COO- यहाँ पर CH2 COO- यहाँ पर CH2 COO- यही होता है structure, यह भी देता है यह भी देता है, यह भी देता है ये भी देता है और ये भी देता है तो sir रिंग कहां बता पड़ रही है आप देखो रिंग में बनाना बताता हूँ यहां पर भी F e आपका किसमे होगा बच्चो एडी टी एफ फॉर माइनस यहां पर भी 3 प्लस में होगा तो F e P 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 रहने का अपने आप में हमेशन आपने आप में इस्ट्रिक्ट रहने का कि इंदिया रथिक्ट है यह मैं बना देता हूं यह आपको समझ में आ जाएगा अभी 2 सिकेंड के इंदर ठीक है अधिक्डिया ओला बना दिया सिंटर अब यह एनन कि से जुड़े हुए दोनों अपक किस से जुड़े है बच्चो च्छा धुले हो इस तरीके से जुड़े है तो आप लोगो को समझने है कि एन से आप लोगो का किस तरीके से जुड़े हो देखो यहां पर यह आपका CH2 CO यह हो जाएगा O माइनस अब इस ने भी दिया अब एक और जुड़ा वाई ना दो जुड़े में तो यहां पर CH2 CO O माइनस यह भी देगा देखो कैसी जुड़ाइ में ने समझे समझे बात को यहां ऐसे करके CH2 CO O माइनस ठीके अब इस अन से भी कुछी इस तरीके से देखो CH2 CO यहां पर होगा CH2 CO O- यह भी देगा यह भी देगा और यहां से एक और जुड़ा होगा कुन सा CH2 CO O- ठीक है यह भी जुड़ा होगा देखो 6 के 6 हो गए आप इसमें कितने रिंग बन रहे है थोड़ा 3D में समझना पड़ेगा आपको इसमें कितने रिंग बन रहे है आपको थोड़ा 3D में समझना पड़ेगा तो देखो एक रिंग तो आपको यह वाला बन रहा है एक रिंग आपको यह वाला बन रहा है समझ यह यह वाला आपका एक रिंग बन रहा है तो यह पहला रिंग तूसरा यहां पर नमडर ऊफ रिंग कितने बच手ह रें नमडर आफ अब को पर आपके पाच यहां पर आपके पाच ता रींग होगए तो Produkt इस ते वाल्ब होगा यह वाला अब मैं आपको एक होंब होपो कोशन आप लोग कुशिश करना है तो आप लोग उसको करने की कोशिश करनार इस से रेलीटेड हो मद दैता हूं तो अगर आप लोग को परहों को समझ में आ जाएगा तो एक होमवग कोशन में निखता हूँ आप लोगों को 100% आप लोगे देखो एड़ी टी यह एडवांस में आया वह कुशन है कैसे बनाया उसको समझो कैसे बनाया मैंने उसको समझो उसी की तरह देख देखके बनाओ इसको ठीक है तो आजए एड़ी टीए एड़ी टीए फॉर माइनस आयन ठीक है एड़ी टीए फॉर माइनस है किसके अंदर आप देखो में मैं आपको सिंपल लिएता हूँ कोबाल्ट वालनेहां, EDTA. यह वाला आपको कौन सा वाला है. EDTA तो आपको क्या निकालना है बच्चुंच इफ्यक्रिटिव एट ओमिक नंबर, कॉडिनेशन नंबर निकालना है, कॉडिनेशन नंबर निकालना है और आपको स्ट्रक्चर बनाना तों अछिए, जोमेट्री बना रही है यह आपका होंग के तो आप लोगों को मुझे बताना है ठीक है बहुत बड़ा कुशन है एक बार आप लोग करो देन आफटर एडवांस में इसी से रिलेटेड आ जा वह आ चुका है तो इसका मतलब आएगा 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 चलो next question क्या इस इस बार देखेंगे इस बार एक और question हे इस से थोड़ा सा आप पर level इसके बाद आपको कोई लेवन का question नहीं बनेगा इसके बाद आपको किसी भी type के level का question नहीं बनेगा तो आप लोगों को क्या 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 रखनाए इस स्प्यक्ट्रोच्पामिकल सिरीज स्टेंद टोफ और आपसे पूछेगा स्ट्रेंथ ओफ्लिगेंट तो जिसका स्ट्रेंथ ओफ्लिगेंट ज्यादा होगा तो इस तरीके से त्वड़ा सम्झों बात को तो एक और कोशिण देख लाइटे हैं लाइट कोश्ण इसे रिलेटेड दिन आफटर नेक्स लेक्चर में हम लोग डिसकस करेंगे देखो लाइप एक और कोशिण है यहां पर लेगा एक और कोश्ण देख लाइए फो फोल्ड ठीक यहां पर आ जाएगा आपका कुन सा F E O X 3 यहाँ पर हो जाएगा 3- और यहाँ पर हो जाएगा F E A C A C 3 3- अब सबसे पहले चेक करते हैं सबसे पहले चेक करते हैं यह भी आपका बाइडेंटेड है यह भी आपका बाइडेंटेड है इसका नाम क्या होता है इसका नाम क्या होता है ने यहां पर कि कि इसका कोडिनेशन नमर भी कितना होगा त्रींता निटेडट मतलब शुक्स बाइडेंटेडट है समझ मां गया अगर मैं ऐसी ऐसी कर निकालना चाहिए एसी एसी का structure में लिखता हूं एसी केसे होगा एसी टाइल एसी टोनेटो तो यहां पर हो जाएगा एसी टाइल यह आपका इस तरीके से बनता है CH3 ठीक है यह आपका देता है यह आपका देता है चलो ठीक है छे चलो ठीक है श्टार्ट करते है एफी का क्या होगा आप देखो ओक्जलेटर केसा होता है ओक्जलेटर आपका होता है c o minus c o minus double bond ठीक है तो f e के साथ देख लेते हैं यहाँ पर f e कौन सा वाला है plus 3 वाला यहाँ पर f e कौन सा वाला है plus 3 वाला तो अब देख लेते हैं यहाँ पर plus 3 वाला है तो यहाँ पर o minus इसको देगा एक डो एक यहाँ पर o minus देगा यहाँ पर c double bond हो ठीक है यहाँ पर भी कैसे होगा बच्चो यहाँ पर यहाँ पर आपका यह ओहाँ चलो ठीक है यहाँ पर आपका यह तो यहाँ पर O माइनस O माइनस C O माइनस C यहाँ पर डबल मॉन्ड हो यहाँ पर डबल मॉन्ड हो यहाँ पर आपका कैसा होगा कि यहांपर हो जाएगा आपका सीए यहांपर हो जाएगा ओने ऑल यहां पर नहीं इस तरी के से ट्रयής में और गलत हो गया गलत हो गया और यहांपर आपका सी में इस तरीके से आपका इस च्टर बन गिया इसका ठीक है बना दिया मैंने जैनल में इसको बनाना अब और इसका बनाता हूं इसका बनाता हूं इसका री प्लस 3 है तो यहां पर मैंने F E बना दिया और कोडिनेशन कंपाउंड कि कितना कोडिनेशन नमबर 6 है तो 6 वाला होगी आएगा देखो 6 वाला बना दिया अब देखो यहां पर कौन दे रहा है O double bond C CH3 यह एक दे रहा है तो यह वाला बना दिया CH3 फिर यहां जाएगा CH फिर यह वाला double bond फिर यह वाला double bond ठीक है फिर यह वाला double bond फिर यहां क्या आएगा C अब यहां को ना जाएगा O माइनस और इस से कौन जुड़ा रहेगा CH3 इसी तरीके से यहां पर भी कैसी जुड़ा रहेगा ऐसी ऐसी आपका ऐसे ही जुड़ा रहेगा यहाँ पर भी ऐसी ऐसी आपका ऐसे ही जुड़ा रहेगा तो यहाँ पर भी तीन रिंग बन रही है देखो यह वाली एक रिंग यह वाली एक रिंग यह वाली एक रिंग कि इतने रिंग बन ली साथ नुब्फ तेन से यह नंबर ओर तेन ऊचनुत्रू उफक सतरत है कितने इतम इस विल्पजारा तू यह 1 कि तूँट्री फॉर तो फाइफ एटम का रिंग बन रहा है यहां कितने एटम को बने रहे है वान टू थ्री फोर इस तो फाइफ और यह सिक्स तो हाई ली कुन सा मेंबर रिंग होता है आपका ज्यादा इस्टेबल होता है इस तो फाइफ मेंबर रिंग ठीक है तो आपको सब्सक्राइब के कुश्चे में करवा दिए स्मॉल लेवल से लेकर हाई लेवल तक के सारे कुशन करवा दिये और यह आपको हमवग करना है मतलब करना है यह हमवग कर लोगे बहुत कुछ आ जाएगा अब नेक्स लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे बच्चो आइसोमर और आइसोमर तो मेरा सबस्क्राइबरेट टॉप